अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी को। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको aloo wala naan बना के दिखाया जाए। तो मेरे पास जो है Naan की डो भी पड़ी हुई थी और लेफ़्ट ओवर जो है मेरे पास आलू की पैटी भी पड़ी हुई थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। तो यहाँ पे जो है मैंने Naan का पेड़ा ले लिया हुआ है, तो हम इसको जो है अच्छे से गोल करके रख लेंगे। तो ये जो है मेरे पास मिक्सचर पड़ा हुआ था, तो मैंने कहा चलें इसी का जो है ना आज नाश्ता करते हैं। तो अभी थोड़ी देर ही हुई है मैं सो के उठी थी, बाबर गए हुए हैं क्योंकि, तो आज मैंने अकेले ही नाश्ता करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। तो Naan की डो की रेसिपी और आलू की पैटी की जो रेसिपी है मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके जो है ना देख सकते हैं, मैं वहाँ पे इसका लिंक जो है ना ऐड कर दूँगी। तो Naan को हमने तकरीबन इतना ही बेलना है, ज़्यादा नहीं बेलना। और अब हम इसके अंदर रखेंगे अपनी आलू की पैटी को। बहुत ज़्यादा आपने इसको फुल नहीं करना, वरना फिर जो है ना ये Naan फटना शुरू हो जाएगा जब आप इसको बेलेंगे। तो तो हमने यहाँ से जो है ना ऐसे इसको पकड़ के यहाँ रखना है, हम ऐसे इसको बंद करते जाएंगे ताकि हमारा Naan खुले ना। अच्छे से हमने जो है ना Naan को बंद कर लेना और इसको ऐसे दबाना है ऊपर से। अब आपने इसके ऊपर तिल लगा लेने हैं और थोड़ी सी कलौंजी ऐड करेंगे। कलौंजी को आप खानों में ज़रूर ऐड किया करें, नहीं तो आप सुबह इसको निहार पेट ही जो है ना खा लिया करें। ये बहुत ही जो है ना फ़ायदेमंद होती है, हमारे नबी ने भी फरमाया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप लोग इसको ज़रूर अपनी जो है ना रूटीन में ऐड करें। तो मुझे तो Naan पे ये बहुत ही पसंद है, तो मैं इसलिए इसको ज़रूर ऐड करती हूँ।
तो आपने इसको बेल लेना है हल्के हाथों से। तो नीचे आप थोड़ा सा जो है ना फ्लोर ऐड कर लें, क्योंकि ये चिपकना नहीं चाहिए नीचे से, वरना फिर ये जो है ना खुल जाएगा। तो चलें हम इसको बेल लेते हैं, अच्छी सी शेप दे लेते हैं इसको। तो Naan जो है हमारा बेल चुका है, तो अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन बना लेंगे सेम उसी प्रोसीजर से। तो आज जो है मैं इसमें जो है ना फोक की मदद से डिज़ाइन डालूंगी। आपको इसका भी पता होना चाहिए कि हम इससे भी डाल सकते हैं, और हम जो हमारी हैंड की फिंगर्स है ना हम उससे भी ऐड कर सकते हैं। तो उसका मैं आपको नेक्स्ट टाइम अगर कोई और Naan बनाऊंगी तो मैं फिर आपको उसका डिज़ाइन बताऊंगी कि कैसे ऐड करना है। तो ये देखें बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बन चुका है। तो अब हम इसको जो है ना गीला हाथ करके उठा लेंगे अपने हैंड पे, इस तरफ उठाना है हमने, बैक वाली साइड नहीं उठानी। तो यहाँ से जो है ना फिर वो हम डाल नहीं सकते सही तरीके से, तो हमने यहाँ बैक फ्रंट वाली जो साइड है अपनी इस हाथ पे रखनी है ऐसे। तो फिर हम इसको पैन के अंदर डालेंगे। चलिए पैन की तरफ चलते हैं।
तो पैन हमारा गर्म हो चुका है, तो चलिए इसको तकरीबन पाँच मिनट के लिए ढक के रख देते हैं। पाँच मिनट के बाद हम इसको खोल के देखेंगे तो तकरीबन ये हो चुका होगा। तो हम इसकी साइड चेंज करेंगे, फिर इसको सही से सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है Naan को रखे हुए तकरीबन तीन मिनट हो चुके थे। तो मैंने यहाँ पे इसको खोल के देखा है कि यहाँ पे इसको राइजिंग हुई है कि नहीं। तो तकरीबन मैंने फिर पाँच मिनट के बाद इसको खोला तो ये हो चुका था। तो अब हम जो है इसकी साइड जो है चेंज कर लेंगे। ज़्यादा देर हमने इसको बैक साइड से नहीं पकाना, वरना ये डार्क गोल्डन जो है ना हो जाएगा और फिर वो क्रिस्पी हो जाएगा। तो चलें अब इसकी साइड चेंज कर लेते हैं। ये देखें कितना प्यारा इसको कलर आया है। अभी हमने थोड़ा सा इसको टाइम और देना है, तो अभी हम दूसरी साइड से इसको जो है ना थोड़ी देर के लिए रख देंगे।
और दूसरी साइड से भी मैंने तकरीबन पाँच मिनट के लिए इसको जो है ढक के रख दिया था पकने के लिए, और तकरीबन ये हो चुका था। तो अब मैं जो है इसकी साइड चेंज कर लूँगी। और ये देखें यहाँ से भी इसको तकरीबन वैसा ही कलर आया है और बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो अब हम जो है ना इसको थोड़ा सा जो है ना ऑयल लगा के इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे फ्रंट से। आप चाहें तो इसको देसी घी भी लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पे देसी घी का यूज़ किया, मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं जो आप चाहें। तो मैंने यहाँ पे इसको देसी घी लगाया थोड़ा थोड़ा सा, और मैं इसको जो है ना लाइट सा फ्राई कर लूँगी और बहुत ही अच्छा जो है ना इसमें टेस्ट आ जाएगा इसका। तो मैंने दो से तीन मिनट के लिए इसको दोनों साइड से फ्राई कर लिया था ताकि ये अच्छी तरह जो है पक जाए, अंदर से कच्चा ना रहे और इस पर कलर भी अच्छा सा आ जाए। तो Naan जो है हमारा बहुत ही मज़े का बना था। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।